हेलो एबरीवन आपका एक वाफीर से वेलकम करते हैं आज के हमारे इस फ्रेस वीडियो पे तो आज इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ डिसकस करूँगा Landed Personal Loan Application से किस तरीके से आप घर बेटे अपने मोईल से Personal Loan ले सकते हैं इसमें मैं आपके साथ डिसकस करूँगा कि Landed Personal Loan Application कितने तक का Loan एमांट देता है क्या Rate of Interest है कितने दिनों का Repayment Time देता है सब चीज A to Z हम लोग इस वीडियो के अंदर कभर करने वाले हैं तो बात कर लेते हैं Landed Personal Loan Application का आज के डेट में 5 लाग से प्लस डाउनलोड है और इसकी Review की बात कर लेते हैं तो 3.6 इस्टार जो है इसको Rating मिला हुए है अब इसकी About section पे चलतर हम लोग समझते हैं हर चीज यहाँ पे जो आपको Maximum Loan मिलता है वो 50,000 रुपे तक का Maximum Loan मिलता है और इस Application के द्वारा आप जो है Silver और Gold को भी Buy कर सकते हैं इंडिया के अंदर यानि कि Landed Personal Loan Application दो सर्विस प्रभाइट करता है पहला तो आप इससे Personal Loan ले सकते हैं जो की Maximum 50,000 रुपे तक का मिलेगा और इसके अंदर Buy कर सकते हैं Silver या फिक Gold को अब इसके बारे में हम लोग Complete Details में देखते हैं तो Benefits क्या है यदि हाप Landed Personal Loan Application से Loan लेते हैं ये Small Personal Loan प्रभाइट करता है जो की 50,000 रुपे तक करता है इसकी Features की बात कर लेते हैं हम लोग तो इसमें जो Minimum Processing Charge जो है वो 500 रुपे का Minimum Processing Charge लगता है Repayment Period की बात कर ले यानि कि Loan Repayment Time जो आपको मिलता है वो 90 दिन से लेकर के 120 दिन मिलता है यानि कि 3 मेने से लेकर के 4 मेने के बीच में आपको Repayment Time देखने को मिलेगा इसका Annual Percentage Charge देखे तो 36% से 22% के बीच में रहता है Depend करता है कि आपका Credit Score क्या है 100% Paperless Loan Application है कि यो भी पेपर का काम नहीं होगा सारा काम Online ही होगा No Force Closure Charge किसी परकार का Force Closure Charge नहीं लगेगा कोई भी गरेंटर्स या फिर कोलेक्टर्स का जोरत नहीं है Multiple Loan Repayment Method Available है Sension Later जो Loan Sension Later वो 30 मिनट के अंदर आपको मिल जाएगा No Subscription और Upfront Charge किसी परकार का Subscription या फिर Upfront Charge नहीं है तो यहां से जो दो तीन चीज हम लोग mainly देखें पहला देखें कि minimum जो processing fees है वो है 500 रिप्या का और repayment time जो मिलता है वो मिलता है आपको तीन मैने से लेकर कि चार मैने के बीच में और इसकी maximum annual percentage rate की बात कर लेते हैं 36% से 72% के बीच में मिलता है भैरी करता है कि आपका civil score क्या है इसकी interest rate और आदा charge की बात कर लेते हैं तो इसका जो interest rate start होता है वो 0.10% to 0.50% per day यानि कि per day के सबसे interest आपको जो पड़ेगा वो 0.10 से लेकर कि 0.50% per day depend करता है कि आपका civil score क्या है 6.5% will be the processing charge plus GST जो इसमें processing fees है वो कितना है 6.5% GST प्रोसेसिंग फीस है और इसके ओपर GST है 10% जो है वो document charge है plus GST 300 रप्या आपसे अलग से लिया जाएगा जो कि system duty charge है simple calculation यदि हम लोग समझे माल लेजिए आपने इससे लॉन लिया है 30,000 रुप्या का interest rate जो पढ़ा है वो 54.75% पर इनम पढ़ा है और लॉन tenure रहने कि लॉन repayment time आपको मिला 65 दिन के लिए तो total personal loan interest जो पढ़ेगा वो पढ़ेगा 29,000 रुप्या है 30,000 का आपने लॉन लिया है तो आपके bank account में जो पैसा जाएगा वो जाएगा 27,045 रुप्या और total जब आप repayment करेंगे तो repayment का value होगा 32,965 रुप्या अब हम लोग से बात कर लेते हैं यदि इससे लॉन लेते हैं तो document क्या लगता है तो document में आपको लगेगा आधार card प्लस bank card तो ये दो document दे करके आप landed personal loan application से loan ले सकते हैं अब इसको जब open करेंगे तो कुछ इस तरीके का interface आपको देखने को मिलेगा यहाँ पे simply इसको आप देख सकते हैं 10,000 से 50,000 के बीच में आप loan अप्लाई कर सकते हैं minimum documentation है lower interest rate है 60-90 दिनों का आपको repayment time मिलेगा यहाँ पे बात कर लेते हैं कुछ और हम लोग जैसे कि माल लिजे कि यदि आप इस application से loan लेना चाहते हैं तो इस application को कहां से आप download करेंगे तो इस application को आप इस video के description से हमने link दिया है आप वहाँ से download कर सकते हैं तो फिर मिलते हैं तो next को इस तरीके का वीडियो की अच्छी जानकारी को ले करके